गुड मॉनिंग स्टूरेंट्स, मैंनों उमीद हैं कि तुसे बलकुल ठीक होगे बच्चों आपने पंजाबी ते पिछले वीडियो लेक्चर बेच जासी बागदी सेर कविता किती सी बच्चों मैं उमीद कर दियां कि तुसे अपना होमवर्क डेली कंप्लेट कर दे हो आते जो असी समझा रहे हैं तो अनों समझ आ रहे है आज जैसी पंजाबी व्याकर रहां दा विश्या करांगे एक जरूरी कामदी अर्जी बच्चों अर्जी रही आसी कोई भी सूचना एक व्याक्ती तो दुझे व्याक्ती नो लिख के पंचों दे हैं जिदा जिस दिन तुसे स्कूल नहीं आना होंदा तुसे इस चीज दिन जान करी स्कूल वाले आनों अप्लिकेशन आहीं पेच दे हो पहला एकम तो अठी पेरेंट्स कार दे सी क्योंकि तुसी शोटे होंदे सी हों तुसी वड़ी जमात विच्च्य होगे हो छों तुसी आप्लिकेशन खुद लिख के पेच जोगे आज आसी आप्लिकेशन लिखनी सिखांगे जरूरी कामदी अर्जी सब्त बेलां से हैडिंग पामागे ज़रूरी काम लेई छुटी लैनली पत्तर सेवा विखे सेवा विखे दा मदलब है कि आसे अप्लिकेशन के स्व्यक्तिनों बेज रहे हैं मुख अधियापका जी SKS के एजुकेशनल इंस्टिचियोट लुद्याना सेवा विखे दा वाद असी उस परसन दा अड्रेस लिख दिया नाम लिख दिया जेनों असी अप्लिकेशन पेज नहीं चानदे हैं ठीक है बच्चों उस दा वाद आ जानदा है विश्या कि विशेद विच असी बहुत काट शब्दा विच लिख दे हां कि असे application किस topic दे बारे पर ही जुरे हां साथी application विच मेन गल की है वो से विशेद विच एक line विच complete कर दे हां उस तवाल असी लिख दे हां शीरी मती जी क्योंकि साढ़े मुखा दिया पिका जी एक lady ने इसलिए असी लिख दे हां शीरी मती जी स्री मती जी जिदा English विच मैडम कहन दे हां पंचाबी विच असी स्री मती कहन दे हां इस तवाल असी लिख दे हां बेंती ए है कि मैं आप जी दे स्कूल दूजी जमात विच पड़दा चांपड़दी हां अगर तुसी लड़की हो ता तुसी पड़दी लखोगे मैंनू कार विच एक जरूरी कम पै गया है इसलिए मैं आज स्कूल विच हाजर नहीं हो सकता या सकदी किरपा करके मैंनो एक दिन दी छुट्टी दित्ती जावे ठेक है बच्चो श्रीमति लिखंदपाद असी जो मेन विशा लिख्या सी ओनों सी डिटेल विच्छ समझान दे हाँ उसी किद्धा समझाया पहला सी दस्या किसी तो अड़ी स्कूल विच इस जमात विच पढ़ दे हाँ फिर सी मेन गल्द असी कि मेननों कार विच एक जरूरी गाम पै गया है जिस करके मैं आज स्कूल विच आजर नहीं हो सकदा फिर असी बेंती गिती है करपा करके मेननों एक दिन दी छुट्टी दिती जावे तनवाद सहत बदलब अगर तुसी सन छुट्टी दिन दे हो तो इस चीज लिए असी तो अड़े शुकर गजार हो वाँगे इसले असी लिख दे हां तनवाद सहत नेक्स्ट पार्ट विच उसकी लिख दे हाँ तन्वा सहेत बाद से लिख दे हाँ आप जीदा जादी आज्याकारी मतलब मैं तोड़ी आज्याकारी हाँ या अज्याकारी हाँ फिर तुसी अपना नेक्स्ट नाम लिख दे हो जमात लिख दे हो रोल नंबर लिखना है अधे बिलकुल लास्ट विचाएगी मिती जो व्याजदी डेट होवेगी होन असे एक वार एप्लिकेशन नो रिवाइज करांगे जरूरी काम लेई चुट्टी लेई पत्तर सेवा विखे मुख अधियापिकाजी एसके एसके एजुकेशनल इंस्टिचूट लुद्याना विशा जरूरी काम दी चुट्टी लेई पत्तर शिरी मती जी बेंती ये हैं कि मैं आप जीदे स्कूल तुझी जमात विच पढ़दा पढ़दी हां मैंनुकार विच एक जरूरी काम पैंग गया है इसलिए मैं अज स्कूल विच हाजर नहीं हो सकदा या सकदी करपा करके मैंनुक एक दिन दी चुट्टी दिती जावे दनवाद सहत आप जीदा जान दी अग्याकारी नाम जमात रोल नंबर मित्ती जिद्दा क्याज चौवी अप्रेल है एद्दा तुसी मित्ती सौरी पच्ची अप्रेल मित्ती लिखोगे बच्चों मैंनु उमीद है कि तौन अप्लिकेशन समझ आई होवेगी तुसी इसनू कार्विच्य रिवाइस करना है लर्न करना है अपनी पक्की काप युद्टे नोड करना है तो अड़ा होमवर्क एहे है कि अर्जी नू तुसी अपनी पक्की का पीरते लिखना है आते दूसरा होमवर्क है टोड़ा जो मैं तो नू कवीता बाग दी सैर करवाई सी ओदे कवीता दे प्रशन उत्तर जो कि मैं तो नू स्कैन डॉकुमेंट सैंड कितना सी तुसी नू याद करना है लर्न करना है पढ़ना है बच्यो मैंने उमीद है कि तुसी डेली अपना होमवर्क कंप्लीट करना है श्रारता बलकुल नहीं करनी है अपनी मम्मी पापा दा कहना मनना है ते उमीद कर दे हैं कि यसी जल्दी ही मिलिए थैंक्यू झाल